तो गाईज इंडियन बाइक ड्राइवंग 3D की सिटी के अंदर अटेक कर दिया है स्केबर्डी टोयलेट की आर्मी ने और आज हम फाइट करने वाले हैं हमारे इन दोस्तों की मदद से यार जल्दी जल्दी चलो आज तो काम से बहुत ज़्यादा लेट हो गया अब मुझे बहुत जोर से नींद भी आ रही है ओ बाई कुत्ता बच गया भाई एक तो नींद में था उपर से ये कुत्ता सामने आ गया पुरी कार ने ऐसे ड्रिफ्ट मार दी अचानक से आ गया यार कुत्ता सामने मैं क्या करता है एकदम से ड्रा दिया उसने ओ भाई हट जा हट जा हट जा भाई ये कौन था इतनी रात को एकदम से गाड़ी के सामने आ गया भाई ये क्या हो गया मुझ से ये ये तो मर चुका है यार यार अगर पुलिस को पता चल गया कि ये आद में मेरा तो भाई वो तो मुझे पक्कारेश्ट कर लेगी अब क्या करूं यार इसको ऐसे ही छोड के भी तो नहीं जा सकता क्योंकि सुबह तक कोई ना कोई इसको जरूर देख लेगा अच्छा हाँ बाई एक काम करता हूं या पांस में मेरे पुराना गर इसको वहां ले चलता हूं वहां वैसे भी कोई आता जाता नहीं है बाई मैं इसको लेकर अपने गर तो आ गया हूं बट इसको मैंने यहां बाई काम डन अब घर चलते हैं बाई आज तो बाल बाल बचाओं किसी ने मुझे देखा नहीं अगर कोई देख लेता तो मैं पक्का जेल में चक्की पीस था छोड़ो अब तो बच गया है इसलिए अब जाके अराम से सोता हूं बाई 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 इमर्जनसी बाई जल्दी चलो यार मामला हो गया बहुत तगड़ा बाई एक तो यह सला इतना बड़ा घर ले रखा है पर इसमें एक भी बातरूम नहीं है रोज सुबह ओल्ड वाले हाउस में जाना पड़ता है ओ ओ ओ बाई यह सब बताने का टाइम न पटाफट बातरूम के अंदर चलो यार क्योंकि अब बस मुझसे रहा नहीं जा रहा है यार अब अराम से सारा काम निप्टाता हूँ यह कैसा आदमी टोईलेट में से मूनिकाल के नाचने लग गया बाई वह क्या था आदमी था या फिर टोईलेट पहले पहले मैं तो यह यहां से निकल रहा हूँ यार मुझे मेरी आखों पहुआँ विश्वास नहीं हो रहा कि मेरे सामने टोईलेट में सा आदमी निकल के नाचने लग गया बाई एक बढ़ घर चलके न्यूज में देखते है कि यह अजीब साड में मेरे ही टोईलेट में से मूनिकाल रहा थे औरों के टोईलेट में से भी मुह निकाल रहा है भाई ये ये क्या है यार इतने ज़्यादा टोईलेट्स भाई इन टोईलेट्स ने तो हमारी सिटी पे अटेक कर दिया वट ब्रो यार ये भार से कैसी अजीब अजीब सी आवाजे आ रही है ऐसा लग रहा है जैसे कि बहुत से लोग आपस में बात कर रहे है और एक अजीब सी आवाज और आ रही है यार उसके साथ एक बार बार चल के देखते हैं कि क्या हो रहा है बार वट ब्रो ये ये तो वो ही टोइलेट है लगता है इसने किसी को मार रखा है मतलब यार ये मौन्स्टर है भाई मैं काम करता हूँ ना चल के इसको फलस कर देता हूँ ये सही इसके पीछे से चुप चाप जाके इसको फलस कर देता हूँ ये साइए यार ये तो हो गया फ्लस पतानी कैसा टोइलेट वाला मॉन्स्टर है बट अब साइए मैंने इसको फ्लस कर दिया यार ऐसी चलता रहा तो ये टोइलेट्स दीरे-दीरे करके सभी को मार देंगे एक पर पुलिस स्टेशन चलके देखते हैं कि वो लोग इन स्केविडी टोइलेट्स को भगाने के लिए क्या कर रहे हैं सर वहां सिटी में इतने ज़्यादा बड़े-बड़े स्केविडी टोइलेट्स ने अटैक कर दिया है और आप यहां पर क्या कर रहे हो कुछ तो करो उनको भगाने के लिए क्या उनको मारने के लिए एक स्पेशल टीम रेडी की है भाई अब की बार तो इन पुलिस वालों ने बहुत जल्दी इंतजाम कर दिया उन स्केविडी टोइलेट्स को भगाने के लिए गाईस वो टीम एयरपोर्ट पे खड़ी है तो एक बार चल के देखते हैं कि इन्होंने कैसी टीम रेडी की है उन स्केविडी टोइलेट्स को मारने के लिए इसी बिल्डिंग के अंदर वो टीम खड़ी है तो एक बार इस बिल्डिंग के अंदर जाके देखते हैं कि वो टीम कैसी है भाई ये कैसे आदमी है दिखने में एकदम टीवी मैन से लग रहे है वैसे इनका सरीर भी काफी लंबा और चोड़ा है देखने में लग तो रहे कि ये उन स्किबडी टोइलेट्स को मार पाएंगे भाई मस्त बात तो ये है कि ये अभी इसी टाइम उन स्किबडी टोइलेट्स पे अटेक करने जा रहे है एड इसलिए भाई मैं भी इनके साथ जा रहा हूँ लेकिन लड़ने के लिए नहीं सिरफ देखने के लिए कि ये उन स्किबडी टोइलेट्स को कैसे मारेंगे तो फटाफट से चलके एक ऐसी लोकेशन पर खड़ा हो जाता हूँ जहां से मुझे सारा नजारा साप साफ दिखे So let's go ओ भाई उन पुलिस वालों ने इन स्क्यूबिटी टोईलेट से लड़ने के लिए कुछ कैमरा मैन की भी टीम बेज रखी है पर भाई ये तो लगबग से पिटी चुके हैं भाई ये क्या हुआ इनको एकदम से ये फ्रीज क्यों हो गए ये क्या हो गया एकदम से रुक कैसी गई यार ये स्क्यूबिटी टोईलेट्स ओ भाई हमारी टीवी मैन की टीम आ चुकी है यहां पर और लगता है इनोंने कुछ ऐसी रेंज मारी है इन टोईलेट्स के उपर जिससे की ये फ्रीज हो गए बाकि भाई ये सही मौका एक खड़े क्यों êm आरो उन स्क्यूबिटी टोईलेट्स को ओ भाई ये कैम्रा मेन तो इन टोलेट्स के उपर चड़ चुके हैं पूरा और भाई हमारी कैम्रा मेन एन टीवी मैन की टीम ने मिलके इन सक्रिपड़ी टोलेट्स को फिर से हरा दिया है और एक पर पिर से गाईज हमने इन मोंस्टर से अपनी सिटी को बचा लिया है तो गैज अपनी सिटी को बचाने के बाद अब चैन की नींद सोते हैं अब चैन की नींद सोते हैं